10.1 दक्षिन अमेरिका में उपनिवेश्वाद और राष्टवाद नई धर्ती की खोज भारत की खोज में कोलंबस नामक नाविक इस्पेन से तीन जहाजों के साथ निकला और सन 1492 में अटलांटिक महासागर पार करके अमेरिका के निकट के द्विप समूह पर पहुँचा कोलंबस ने सोचा कि वा भारत पहुँच गया उसने उन द्विपों को इंडीज और वहां रहने वाले लोगों को इंडियन कहा आज हम इंडीपों को वेस्ट इंडीज के नाम से जानते हैं समय के साथ यह पता चला कि यह नया महादूप है भारत नहीं है लेकिन फिर भी अमेरिका के मूल निवासियों को आज भी रेड इंडियन कहा जाता है 10.1.1 दक्षिन अमेरिका पर कबजा कुछ वर्षों में यूरोपिय नाविकों ने पूरे अमेरिका महादूप के तटकी आत्राएं कर डाली इस महादूप को अमेरिका नाम दिया गया इस नई भूमी पर कबजे की संभावना ने इस्पेन के पेशिवर सेनपतियों को आकरशित किया ये पेशिवर सेनापती यश और धन कमाने के लिए अपनी सेना तयार करके स्पेन के राजा से अमेरिका में उनकी ओर से नए छेतर जीतने की अनुमती लेते थे। वे अमेरिका में अपने लिए जमीन के बड़े टुकडे घेरना चाहते थे ताकि वहां खेती वह पशुपालन किया जा सके। उन दिनों यूरोप में आबादी तेजी से बड़ रही थी और जमीन की कमी थी। ऐसे में एक पूरा महादुए बसने के लिए मिले तो क्या बात थी। अमेरिका का एक और आकर्शन था। उन दिनों यूरोप में सोना चांदी का आभाव था। और यह अफ़ा फैली कि अमेरिका में इनके बेशुमार भंडार और खाने हैं। यूद्धा और सेना पती सोना चांदी लूटने की आशा में अमेरिका की ओर निकल पड़े। जमीन और सोना चांदी के अलावा इन यूद्धाओं के लिए एक और प्रबल प्रेणा थी। वे मानते थे कि वे अमेरिका के असब भी लोगों के बीच इसाई धर्म फैलाएंगे। रोमन कैथोलिक चर्च ने यूद्धाओं के साथ कई विशेश पादरियों को भी अमेरिका भेजा ताकि वे वहाँ के लोगों का धर्मांतरन कर सकें। उस समय अमेरिका में दो महान सामराजे थे। एक था इंका सामराज जो इंडीज परवतमाला के दक्षिन में था। वहाँ का तक्नीके विकास अलग था। वहाँ न लोहे का उप्योग होता था, न पहिये वाली गाडियां थी, न घोडे, न गाय बैल, न तोब बंदुग। वे लोग हल चला कर खेती नहीं करते थे और ज्यादा तर कुदाल से खेती करते थे। और इससे विभिन तरह के अ लोग एक दूसरे के रिष्टेदार होते थे। गाओ के लोगों को राजाओं अभिजाते लोगों के मांगने पर बेगार करनी पड़ती थी। वहाँ पुजारियों का काफी महत्यों था, वे सूरज आदी की पूजा करते थे और समय समय पर जानवर वो मनुशिक की बली च एस्टेक राजा मेकसिको के एक दुर्गम छेतर के किले में रहता था, उसने कोटेस और उनसके सैनिको को बिना रोके, यह सोच कर आने दिया कि ये लोग उससे शांती पूरक मिलने वह बात चेत करने आ रहे हैं। एस्टेक के लोगों का विश्वास था कि उनके कुछ किन्तु अचानक कोटेस ने राजा को उसके ही महल में बंदी बना लिया और भयंकर लूट पाट और मार काट मचाई। इस पेनी लोगों के साथ आई चेचक जैसी महमारी भी अपना काम कर गई। एस्टेक के सैनिक बिमारियों के कारण मारे गय यह लड़ने के स्थिती में नहीं रहे। इस युद्ध में कोटेस की जीत के कई कारण रहे। इस पेनियों के हतियार खास कर घोड़े, बंदू के और तोपे एस्टेक तीरों और भालों से ज़्यादा असरदार थे। एस्टेक राज्य को स्पेन का एक प्रांत घोशित किया गया। ज़्यादत नाग पुर्तगाल के नाविक भी कोलंबस की तरह भटकते हुए ब्राजील के तड़ पर पहुँचे। लेकिन ब्राजील प्रदेश में कोई स्थानी राज्य नहीं था। वहां केवल कई शिकारी कबीले रहते थे। पुर्तगालियों ने उस इलाके पर अपना कबजा जमा लिय और स्पेनियों की ही तरह वहां अपने लोगों को बसा कर खेती करने का प्रयास किया।